बड़ी खबर बिहार के कैमूर जीले से आ रही है कुद्रा बजार इसे शिव चौक ओवर ब्रीज के नीचे से खेल रहे डेड़ साल के मासूम बच्चे को दिन दहाडे दो बाइक सवार उठा कर ले भागे काफी भीड और माबाप के उपस्थिती में बच्चे का फरन किया गया मिली जानकारी के नुसार शुकरवार दो फर साड़े बार बजे की खटना है पिडित परिवार कैमूर जिला के नुवाओ थाना छीतर के नुवाओ निवासी जीते इंद्र कुमार जोकी परतमान में जीले के नगर पंचाइट कूद्रा के शिव चौक सित ओवर ब्रीज के नीचे सील लोड़ा बनाने का कार सब परिवार करते हैं पतारे किस घटा से लोग काफी डरे सहमें हैं वही परिश्णों द्वारा पुलीस या कारवाई पर भी सवाल खडा किया जा रहा जैसे किस घटना का पता करनी सेना बिहार प्रदेश उपाध्धक्ष स्प्रिण सिंगी चली वो अपनी टीम के साथ पिडित परिवार से मिल सब्सक्राम है और आप देख रहा हैं कि मेरे पात कुछ लोग हैं मैं बताना चाहता हूं कि इस बहुत बड़ी घटना तारीक को हुई फड़े बारा वजे दिन में दिन दाहार सो तो बाइक पे आते हैं और गेड़ फाल के माफून को अपहरान करके उठा कर लेकर जाते है वो भी माबाप के फाम ने पुलिफ प्रफाफन के लिए ये बड़ी चुनवती है कैमूर प्रफाफन आए दिन जो दारू और बालू के पीछे लगी राती है उस प्रफाफन के लिए बड़ी चुनवती है कि दिन दाहारे माकूम जो तेड़ साल का है खेल रहा था अपने चोटे चोटे भाईयों के पास और दो लोग आते हैं और अपहरण करके उठा कर ले जाते हैं पीछे पीछे जो बच्चे के माबाप दोड़ते हैं लेकिन वह लेकर चले जाते हैं तीन दिन बीद गया लेकिन कैमूर प्रफाफं द्वारा अभी तक उफ अपराधियों की उफ अपहरों करताओं का कोई फूराक नहीं भून पाई मेरे फार उफ बच्चे का पिता जी हैं वह बताएंगे कैफे क्या हुआ मैं उनसे अभी बात कर रहा हूं कैसे भच्चा चोरी हो इस और गया है अयले हम अलेखा रहे हैंदर्फचा रहे हैं अच्छां के गया है खाटाना में लूंजाए अब अपना बच्चा तो चला हमरा संगे संगे लिए निए तो अब बच्चा ना अभी तक थाना के लोग जाए इसे ना प्रफातों नहीं बैए जाए तो आप देख वक्ति हैं कि ये काफी गरीब परिवार है कैमूर जीला के मुवाव का रहने वाला परिवार है और यहां पर मैं बता दूंकि फील लोड़ा बना करिये लोग बेचने का कारे करते हैं और यह लोग खुद जो अफ्ठानियत प्रफाफन है उसके आरोप लगा रहा है कि प्रफाफन दोरा कोई करवाई नहीं हो रही है यह बहुत बड़ी बात है कि अगर कोई गरीब का परिवार हो या गरीब का बच्चा हो अगर उन लोगों के लिए अगर प्रफाफन तदपर नहीं रहती है तो यह प्रफाफन के लिए और प्रफाफन के नाम पे यह धबा है क्योंकि देड़ फाल का मफूंग था तीन दिन भीद गया वह बच्चा कैफे रहता होगा जो मा है आप देख फक्ते हैं कि मा की क्या हालत है यह बच्चे के पिताजी है मैं अभी थानियों जो थाना है मैं थाना परवारी पर बात किया उन्होंने असवाफन दिया कैमूरा विप बहुत जल्द अपराख्ण की धरपकड़ कर लिजाएगी और पहचान करते हुए जो माकूम बच्चा है उसको वाकफ लोटाई जाएगी काइम उर्फे प्रिंडूफी